हेलो स्टुडेंट्स, हाव यू, वेलकम बैक मेथा स्कूल डिजिटल क्लासेज देखो, पिछले लेक्चर में हमने दहन और ज्वारा वाला चेप्टर कंप्लेट कर लिया था तो इन ओनलाइन क्लासेज में आपके 6 चेप्टर कंप्लेट हो गए कितने चेप्टर कंप्लेट कर वा दे मैंने 6 चेप्टर, यह आठवा चेप्टर में चालू कर रहा हूं आठवा चेप्टर है कोशी का, जीवन की आधारबूत सम्नाचना तो मतलब नया चेप्टर चालू कर दिया बायलोजी का चेप्टर है और चेप्टर का नाम क्या है कोशी का कोशी का के बारे में हमें पढ़ना है तुमारे आज की क्लास भी यही है देखो समझते हैं कोशी का के बारे में देखो कोशी का क्या चीज है इतना तो आपने पड़ी रखाया, थोड़ा वो जानते ही हो, सबसे पहले मैं इसके definition लिख दूँ, सजीव की आधार भूत, किरियात्मक एवां संरचनात्मक कोशिका कहते हैं, सजीव की आधार भूत, किरियात्मक एवां संरचनात्मक एवां संरचनात्मक एवां कोशिका कहते हैं, कोशिका कहते हैं, देखो, हमारी जो बोड़ी है, हमारी क्या बात है, जो भी सजीव है, इस दुनिया में इस अर्थ पर जितने भी सजीव हैं, जैसे हम हैं, पेड़ बोदे हैं, गाई भैंस, बक्री भेड़, जितने भी सजीव हैं, या सुक्षम जीवानों हैं, उनका सरीर किस से बनाओ है, कोसी का से, जैसे मैं मेरा ये एक्जाम्पल ले जैसे में पर पर ज हमें और अको से नहीं देख सकते हैं, ठीक हैं? और कोशी का कहा है? हमें क्यों नहीं दिख रही हैं, उसका भी नहीं आसर देदू हमारी पूरी बोड़ी कोसी का से बनी हुए जो, स्कीन बन रही जोड जूड कर जूड जूड कर कोशिका उन्हें बड़ा रूप ले लिया ओर जैसे मालो तुछा है अगर इस पुर्चा का मैं एक क्ण निकाल दूं तो तो अच्छा भी कर जाएगी ओर से एक एक सबसे पहले क्या शरीर शही कोशिका बनाता हूं मैं सबसे पहले आई कोशिका जब बहुत सारी कोशिका ही मिली जब बहुत सारी कोशिका है आपस में मिलती है तो बनता है उत्तक क्या बन जाता है उत्तक जब बहुत सारे उत्तक मिल जाते हैं तो बनता है उत्तक तंत्र, जब बहुत सारे उत्तक तंत्र मिल जाते हैं, तो बनता है अंग, जब बहुत सारे अंग मिल जाते हैं, तो बन जाता है अंग तंत्र, और जब अंग तंत्र मिलते हैं, तब लाश्ट में बनता है शरीर, क्या बनता है शरीर, तो देखो, स्टार्टिंग कहां से यह जो बोड़ी है शरीर है इसकी स्टार्टिंग कहां से हो रही है इसकी स्टार्टिंग हो रही है कहां से कोशी कहां से इसकी स्टार्टिंग अंग से तो नहीं हो रही ना अंग तंतर से तो नहीं हो रही ना थेखोशिका उन्हें तयार किया किसकों। छुछटिर कुछ जैस्माह्ट एग्जाम्पल दूओ। इदर से मैं पिछे से आऊू कोई भी हमने अंग्तंतर ले लिया, मानलों एक अंग्तंत्र हमने ले लिया कि यहां पर पहुंचो कोई अंग है क्या हात है तो हात एक परकार का अंग है की नहीं है तो हात के अंदर कितने सारे उत्तक है देखो हात में उत्तक में गिनवाता हूं आपको तो अच्छा रक्त मास्पेशी और हड़ी यह सब उत्तक है तो अच्छा अपने आप में उत्तक है रक्त अपने आप में उत्तक है मास्पेशी उत्तक है और हड़ी उत्तक है तो यह तो उत्तक तंत्र हो गया यह उत्तक यह भी अपने आप में उत्तक यह भी अपने आप में उत्तक यह भी सारे उत्तक मिल जाते हैं तो क्या बन जाता है उत्तक तंत्रे तो यहां पर हम एक example ले लू तो अच्छा इस तो अच्छा का निर्माण किससे हो है कोशी का से तो अच्छा की बहुत सारी कोशी काई मिल गई तो अच्छा बन गई जैसे मालो एक कपड़ा बन गया ना इतना बड़ा कपड़ा यह कपड़ा है यह रूमाल रूमाल अगर इस हमें पता है यह बना क्या है रूमाल और रूमाल बना किस से है रेशो से किस से रेशो से इसका एक एक रेशा निकाल द को निकालते जाओगे आप तो पूरी बोड़ी क्या हो जाएगी फैल जाएगी अब डेफिनेशन में आओ एक बार सजीव की आधारभूत का मतलब है सजीव को जिसने बना रखा है जिनको एक धांचा दे रखा है रूप दे रखा है रंग रूप दे रखा है एक स्ट्रक्च उन्हें और उन्हीं आकार को लेकर मैं क्या कर रहा हूं किरिया कर रहा हूं और वो संरचनात्मक धारभूत इकाई देने वाली सोरी संरचनात्मक और किरियात्मक रूप देने वाली जो इकाई है that is called cell उसे हम क्या बोलते है कोशिका कहते हैं तो धान रखना हमारा पूरा श शरीर की सबसे छोटी का यह कोशीगा और हम उस कोशीगा से बने हुए बस हुआ क्या वह कोशीगा जुड गई तो उत्तक बन गया फिर उत्तक जुड गए तो उत्तक तंतर बन गया उत्तक तंतर बन गया तो अंग बन गया और अंग से पुरा क्या तयार हो गया शरीर तयार ह गया जैसे मैं एक और एग्जाम्पल लों खो सीखा को समझाने के लिए देखो सब से पहले भी इत और उपर हम क्या करते हैं प्लास्तर करते हैं कि नहीं करते सिमेंट से प्लास्तर के उपर आप क्या कर देते हो ब्रिला पुट्टी या कलर या पुट्टे के ऊपर क्या होता है कलर होता है और फिर क्या तैयार हो जाती है दीवार फिर क्या तैयार हो जाती है दीवार तो इस दीवार को क्या मालो शरीर दीवार को क्या मालो शरीर और इस एट को क्या मालो कोशिगा बाकि जो बीच इस दिवार को भी खेरना है, तो क्या मैं कलर भी खेरूं, कलर को उतार दो दिवार अट याईगी, पुट्टी को उतार दो दिवार अट याईगी, प्लास्टर को उतार दो दिवार अट याईगी, नहीं अटेगी, यह दिवार तभी अटेगी जब हम इसमें से इट निकाल और एट दिवार के लिए कोशिका है, जैसे हमारा शरीर कोशिका से बना है, वैसे ही दिवार भी किस से बनी हुई है, इटों से बनी हुई है, एक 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 एट ने सजाकर दिवार तयार किया है, फिर उसके बाद, जैसे हमारी बोड़ी की कोशिका, फिर तो अच्या आ गई, मा दिवार धंग से तयार करनी है, तो फिर ये भी करना पड़ेगा, प्लास्टर भी, पुट्टी भी, कलर भी, फिर आप सोच रहो सर, बिना प्लास्टर का ही काम चल जाएगा, तो इसे ध्यानक न, जिस परकार शरीर का निर्माण कोशिगा से हुआ है, उसी परकार दिवार का निर्माण, इट से हुआ है, तो इस तरीके से आप कोशिगा को समझ सकते हूं, ठीक है, अब next topic क्या बढ़ाऄँगा मैं, वो है कोशिगा का इतिहास, कि सबसे पहले कोशिगा को किसने खोजा, ये कोशिगा का जो थोट है, किस के दिमाग में आया, दुनिया के सामने कोशि कोशिका का इतिहास History of Cell देखो सुनो इतिहास से मतलब है कि दुनिया के सामने कोशिका आई कहां से किसके दिमाग में थोट पनपा किसके दिमाग की ये उपज है कि कोशिका को कौन लेकर आई सबसे साथ सबके सामने कोशिका को सबसे पहले उज्यागर करने वाला जो साइन्टिस्ट था वो था रोबर्ट हुक और ये बात कब की है 1665 1665 में साइन्टिस्ट आया जिसका नाम था रोबर्ट हुक रोबर्ट हुक ने सबसे पहले कोशिका देखी थी कब 1665 में और कोशिका किस में देखी थी कोर्क की कोर्क की यानि की कोर्क में कोशिका देखी उसने और कोशिका भी कैसी थी मर्द कोशिका कर अब क्या मुल रहा हूं मैं ये कह रहा हूं कि 1665 में रोघ कोशिका किस में अब कोशिका किसने लेकिन उसने कोशिका सबसे पहले देख कुछी दिनरत काति मरी होई थी जीवित कोशिका नहीं थी अब रोघ्टुप के कि में देखी कौर्क देखो कोर्क क्या होते है सुन न ज्यान से कॉर्क होता है जो प्लांट आता ना प्लांट उसकी च्छाल प्लांट की च्छाल को क्या ब今年 को जब तक वह छाल पेड़ से जुडी होई है जैसे दरवाजय बनेवाए हैं वह भी कऊर्कि ре our आप ऐसा मज़ सकते हो, एक काच की शिशी देखे होगी, बोटल, उसके उपर लकडी का डखन लगाऊता न, लकडी का डखन, वो कोरक है, वो क्या चीज है, कोरक, जैसे मान लो, ये एक प्लांट है, ठीक है, ये प्लांट है, और ये प्लांट का क्या है, तना, इस तने के आप देखना उतार के छिलके उतरते हैं वो च्छाल है यह जो यहां से इस तने से जो च्छाल उतर रही है यह मालो हमने यहां से थोड़ी सी च्छाल उतार लिए ऐसे थोड़ा सा कट करके यहांसे, ऐसे थोड़ीसी च्छाल, ऐसे कट कर दिया इसको च्छाल अलग से ले लिए, यह च्छाल हमने बाहर निकाल ली है ठीक है, क्या है यह च्छाल? तो जब तक यह च्छाल इस पेड़ से जुड़ी होई थी जब तक ये च्छाल इस पेड से जुड़ी वी थी, तब तक तक ये जीवी थी और अगर इस च्छाल को हमने अलग कर लिया अब ये पेड से अलग होगी तो मृत हो गई न तो इस मृत च्छाल को ही रोबर्ट उपनी क्या बोला था? कौर्क क्या बोला था? कौर्क और इसी कौर्क की में उसमें क्या देखा था? कोशिका देखी थी अब कोशिका ऐसे डारेक्ट को नजर आएगी नहीं कि छाल में सरा में तो नजर नहीं आ रही कोशिका को देखने के लिए ज़रोत पढ़ती है किसकी? कोशिका ऐसे तो नजर आएगी नहीं कोशिका को अगर देखना है तो एक यंतरू टाना पढ़ेगा और उसे बोलते हैं शूख्ष्म दरसी माइक्रो स्कोप सूख्ष्म दरसी और सूख्ष्म दरसी में भी आप डारेक्ट छाल लगाकर यह एक कोज़क papier पहले जिस कोशिका को आपको देखना है उस कोशिका की क्या बनानी पड़ती है च्रीड बनानी है अब रोबड उपने क्या किया था यह जो मरिवी च्छाल है जिसको क्या बोल रहा हैं? कोज़क उस कोज़क की कोशिका देखी थी रोबर्टो उपने कौर्क, तो सबसे पहले काम किया था, उसने इसकी क्या बनाई? अreated बनाई, और slide गैसे बनाता है, एक आय दाकार काँच की पट्टी लेते हैं, उसके उपर ऐक बूंद डालते हैं किसकी जलकी, किसकी मून डालते हैं? जल की अब अगर कोशिका को आपको ढंक से देखना है कलरफुल देखना तो इसमें एक वरनक आता है, कलर आता है सैफरनीन, वो भी डाल सकते हैं लेकिन बिना कलर देखना हो तो पानी से काम चल जाएगा अब हमें कोशिका किसकी देखना है, कोर्क की तो कोर्क की एक पतली सी परत निकालो जो चिम्टी आती ना, जिसे प्याज की पतली जिल्ली आती ना चिम्टी से क्या हाथ से निकाल ले प्याज की दो तो प्याज की पतली जिल्ली की तरह है कोर्क की जिल्ली उतारनी है और उस जिल्ली को इस पानी के उपर ऐसे फैला दो उस जिल्ली को पानी के उपर अब ये जो जिल्ली है ना किसकी जिल्ली है कोर्क की कोर्क की पतली जिल्ली क्या कियाम ने सबसे पहले काच की आयताकार पट्टी ले ली उसके उपर एक बूंद क्या डाल दी, देखो, काच की एक आयताकार पट्टी, उसके उपर एक पानी की बूंद, जिसकी कोशिका देखनी है, बात तो रोबर्टुक की चल दी है, रोबर्टुक ने किसकी कोशिका देखनी थी कोर्क की, तो उसने क्या किया, कोर्क की एक पतली जिल्ली उताली चिम्टे से, और उसको उस-पानी की वुंद पर फैला दिया, इतना काम करने के बाद, एक cover slip आता है, ब्लास्टिक का बनावा, ब्लास्टिक है यक छोटी सी पट्टी आती है, उस पट्टी को इसके ऊपर विच आ दिया, कोवर की की पतली जिल्ली के उपर लेकिन ध्यान रखना उसे कवर सिलिप बोलते हैं जिल्ली रखने के बाद जिसकी कोशी का आपको देखने होती है उसको ढखना पड़ता है उसको कवर सिलिप बोलते हैं ढखने वाली को इसको क्या करना पड़ता है कवर सिलिप कवर सिलिप या उस प्लास्टिक की छोटी सी पट्टी को जब रखेंगे ना उसके उपर तो हमें ये ध्यान रखना पड़ेगा कि उसमें हवा ना गुज़ आए जब भी उसके उपर रखोगे तो हवा के बबल्स नहीं बनने चाहिए पूरी हवा निकलने चाहिए तो इसको इस तरीके से फैल आया जाता है इस कवर स्लिप को कि पूरी हवा निकल जाए क्योंकि हवा नहीं निकलेंगे तो बबल्स बनेंगे बुलबुले बनेंगे और वो बुलबुले माइक्रोस्कोप में नज़राएंगे तो कोशिका डंग जदीखेगी नहीं तो ऐसे स्ल में कोर्क की कोशी का देखी तो देखते ही शोपड हो गया शोपड का मलब उसको एक अचंबा सा हुआ कि यह क्या चीज है फिर उसने उसको कोशी का नाम दिया तो जब उसने इस कोर्क की छाल को सोरी इस छाल की को जो म्रत छाल थी इसकी स्लाइड बनाकर जब उसने सुक्षम दर्सी में देखा तो ये कोर्क या छाल उसको कैसे नजर आई ये उसको नजर आई मधु मक्की के मध्यू मक्य के छत्य के प्रकोस्ट के शमान प्रकोस्ट के समान मतलब जब उसने कोर्क को माइक्रोस्कोप में देखा न कोर्क को दो मध्यू मक्य का छत्य नहीं आता गया जैसे का एक एक प्रकोस्ट का मतलब एक एक वो डिब्बा वो चेंबर एक एक खंड वैसा नजेर आय देखो कैसे, इसका डाइक्राम मैं बनाओं, उनको कैसे में देना आया, ऐसे. यह देखो, ऐसे जो इस्ट्रक्चर लग रही ना, यह, यह ऐसे किस किस्ट्रक्चर है, मदु मक्की का चत्ता, ऐसा ही दो होता है, देखना कभी भी, बारीक तरीके से अपजरू करना, हनी कों को, मदु मक्की का चत्ता हुआ, तो ये क्या चीज है, जब उसने कोर्क की स्लाइड बना कर माइक्रोस्कोप में देखा, तो उसको ऐसी आकरती नजर आई, तब उसने अनुमान लगाया कि ऐसी आकरती दूमधु मक्की के छत्तेगी होती है, और ये अपने आपने एक प्रकोस्ट है, एक, दो, तीन, चार, पा तेक प्रकोस्ट को एक कोशी का नाम दिया, ये अपने आप में एक कोशी का है, जब ये अपने आप में एक कोशी का है, तो ये भी अपने आप में क्या है, एक कोशी का, यानि कि एक प्रकोस्ट को उसने क्या नाम दिया, कोशी का, ये कोशी का, ये कोशी का, ये कोशी का, तो ऐसे कोशिका की खोज हुई, इसके माध्यम से, रोबर्टुक के माध्यम से, ऐसे कोशिका उसको नजर आई, तो ये कोशिका है, कोशिका के अंदर और भी बहुत सारे भागोते हैं, जैसे केंद्रक वगरा, इन सब की खोज बाद में हुई थी, सबसे पहले रोबर्टुक वही कोशिका है यह और सवाल यह उठता है कि मरत कोशिका की खोज तो रोबटुक ने की फिर जीवित कोशिका की खोज किस ने देखी तो देखो जीवित कोशिका की खोज की थी 1604 के अंदर 1604 में खोज की गई थी किसकी जीवित कोशिका की और करने वाले विज्ञानिक का ना एंटोनी वोन लिवेन होक इन्होंने ही 1604 तरमें किसकी खोज की जीवित कोशिका की किसकी खोज की जीवित और इस जीवित कोशिका की खोज किसमें की जलिये जीवानों के जलिये जीवानों के शुक्राणों में जलिये जीवानों के शुक्राणों में यानक ना कोशन आये ना म्रत कोशिका की कोज रोबर्ट उकने कब 1665 किसमें कोर्क में जीवित कोष्री का एक होज, 1644 में किस ने, एंटोनी ओन लिव औक ने, किस में, जलिये जीवों के शुकराणु में, अब जलिये जीवों मतलब पानी में रहने वाले जीव, शुकराणु का मतलब शुकराणु नर्युगमग होता है, ये आप बाद में समझोगे जब आप ज जीवित कोशिका की खोच जलिये जीवों से हुई है, किस से हुई है, ये सुक्राणों ये मैं बाद वाले चिप्टर में किलर करूंगा तो मैं अभी समझ में आएगा ने, तो ये था कोशिका का इतिहास, और ऐसे कोशिका ने तयार कर रखी है किसको, बोड़ी को, सरीर को, त कोशिका का इतिहास और कोशिका का मतलब तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा, अब क्या पढ़ना में कोशिका का आकार, देखो, ये कोशिका के बारे में जानकरी तो मैंने दे दी, ठीक है, कोशिका के इतिहास की बारे में मैंने पढ़ लिया, अब कोशिका से रिलेट बहुत सारे टोपिक आएंगे, वो जैसे जिसे नेक्स्ट क्लास में दरेगी वैसे वैसे आपको मिलते रहेंगे, जैसे कोशिका का आकार, कोशिका की आकरती, कोशिका के भाग, बहुत सारे टोपिक क्लियर करने में, तो ये तो कोशिका का एकसाम आने पर रिच्छे था, बता तक के लिए थेंक यू, हैवन आज दे